सो, आज की video पर हम जानने वाले हैं इस तरीके का trending brush painting lyrics video कैसे हम बना सकते हैं। वीएन एडिटर के अंदर इसे क्रिएट करना बहुत ही आसान है, तो इन बातों में टाइम वेस्ट ना करते हुए अपनी एडिटिंग को स्टार्ट कर लेते हैं। सो, एडिटिंग करने के लिए वीएन एडिटर को हम ओपन कर लेंगे। कुछ ऐसा हमारे सामने इंटरफेस आएगा। प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक करके न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे, ठीक है। देन उसके बाद हमें फोटोज वाले सेक्शन के ऊपर जाना है एंड अपने फोटोज़ को यहाँ सेलेक्ट करना है। देन उसके बाद जस्ट डन के ऊपर क्लिक कर देंगे, फोटोज़ ऐड हो गई। अब उसके बाद हमें यहाँ म्यूजिक ऐड करना है, ठीक है। तो म्यूजिक ऐड करने के लिए इसके ऊपर क्लिक करेंगे, म्यूजिक के ऊपर क्लिक करेंगे। अब सबसे पहले म्यूजिक ही क्यों हम ऐड करें, क्योंकि यार म्यूजिक के अकॉर्डिंग ही तो सारा एडिटिंग होगा ना, ठीक है। तो म्यूजिक ऐड कर लेते हैं। सो माई म्यूजिक के ऊपर जाके म्यूजिक लाइब्रेरी में आप चले जाना। देन उसके बाद आप यहाँ से एक एक करके देख भी सकते हो कि कहाँ आपकी म्यूजिक है, इस तरीके से ढूंढ सकते हो। अगर ये नहीं करना है तो एक स्मार्ट काम आप करो, सर्च वाले ऑप्शन पे आ जाओ एंड यहाँ पे म्यूजिक का नाम सर्च कर दो। देन यूज़ के ऊपर क्लिक कर देना है एंड उसके बाद करना है डन, ठीक है। तो म्यूजिक ऐड हो जाएगा। म्यूजिक ऐड हो गया। अब उसके बाद आपको अपने इमेज के पीछे ब्लैक करना होगा, ठीक है। तो उसे करने के लिए ओरिजिनल के ऊपर आपको क्लिक करना एंड उसके बाद नाइन इस टू सिक्सटीन सेलेक्ट करके अपने इमेजेस को आपको यहाँ से छोटा करना है। देन आप देख सकते हो यहाँ यहाँ ब्लैक पार्ट आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये ब्लैक पार्ट को क्रिएट करना होता है। तो सभी इमेजेस को पकड़ के छोटा कर लेंगे। सो फर्स्ट स्टेप क्या था, ओरिजिनल के ऊपर जाके नाइन इस टू सिक्सटीन सेलेक्ट करना, देन उसके बाद अपने फोटोज़ को यहाँ पे छोटा करना, ठीक है। नाउ हमेशा की तरह वीडियो के लास्ट में एक इनपुट टाइटल करके होगा जो कि हमारे कोई काम का नहीं है, इसे डिलीट कर देंगे। एंड उसके बाद मैं अगर म्यूज़िक को प्ले करके सुनूँ तो आप भी यहाँ सुन सकते हो। स्टार्टिंग में कुछ भी नहीं है एंड उसके बाद तो हमारे Lyrics स्टार्ट हो रहा है। तो स्टार्टिंग का थोड़ा सा म्यूज़िक मैं यहाँ से कर देता हूँ ट्रिम एंड उसके बाद इसे स्टार्टिंग तक रख लेते हैं, ठीक है। अब उसके बाद ना आपको अपना म्यूज़िक को सुनना है एंड सुन के उसमें Lyrics को आइडेंटिफाई करना है। जैसे कि अगर मैं म्यूजिक को प्ले करूं एंड उसके बाद मुझे पता है Lyrics है क्या है, Lyrics है तेरी नज़र ने ये क्या कर दिया, मुझे इतना ही आधे आगे के लिए मुझे सुनना पड़ेगा, ठीक है। तो मतलब आपको सबसे पहले Lyrics को सुन लेना है एंड उसमें ना आपको पार्ट को कट करना है, मीन्स पार्ट को पकड़ना है, एक एक सेंटेंस को पकड़ना है। जैसे कि तेरी नज़र ने, तेरी नज़र ने एक ये सेंटेंस हो गया, देन उसके बाद सेकेंड सेंटेंस होता है हमारा ये क्या कर दिया, ठीक है। तो जहाँ तक तेरी नज़र ये बोल रहा होगा वहाँ तक हम अपने फर्स्ट वाले फोटो को रखेंगे एंड उसके बाद इसे कर देंगे इस तरीके से ट्रिम, ठीक है। देन उसके बाद जैसे ही सेकेंड सेंटेंस हमारा आ जाएगा ये क्या कर दिया, तो उसमें हमारा सेकेंड फोटो आ जाना चाहिए, ठीक है। इसी तरीके से जैसे जैसे आपका Lyrics चेंज होते जाएगा आपको अपने फोटोज़ का ड्यूरेशन आगे पीछे करके उस Lyrics के अकॉर्डिंग फिक्स कर लेना होगा, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ हम फिक्स कर लेते हैं। मैं गाना सुन के कर लेता हूँ फटाक से।
ओके, तो लिरिक्स के अकॉर्डिंग मैंने सारा फोटोज़ के यहाँ एडजस्ट कर लिया है। अब उसके बाद यहाँ पे वो जो ब्रश पेंटिंग वाला इफेक्ट है ना उसे हमें ऐड करना होगा। तो थर्ड वाला बटन मीन्स पीआईपी के ऊपर हम क्लिक करेंगे, देन वीडियो एंड फोटो के ऊपर क्लिक करेंगे एंड वीडियो वाले सेक्शन के ऊपर जाके जस्ट इसे सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। और इसका लिंक मैं दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन में, तो टेंशन वाली कोई बात ही नहीं है। तो आपको डिस्क्रिप्शन में जाना एंड इसे वहाँ से गेन कर लेना। देन उसके बाद आप यहाँ स्क्रॉल करके इसे पूरा स्क्रीन में फिल कर लो, ठीक है। तो उसे करने के लिए फिल के ऊपर क्लिक कर देते हैं, देन और स्क्रॉल करेंगे एंड इसका जो वाइट पार्ट है उसे हमें हटाना होगा। तो उसे हटाने के लिए ब्लेंडिंग के ऊपर जाएंगे एंड मल्टी को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। मल्टीप्लाई, हाँ मल्टीप्लाई या फिर कलर बर्न को भी आप सेलेक्ट कर सकते हो, बट कलर बर्न में क्या है ना कि थोड़ा सा आपको कॉर्नर में देख सकते हो थोड़ा रेड रेड आ जाता है। अगर ये आपके फोटो के साथ मैच करता है और अच्छा लगता है तो आप इसे सेलेक्ट करो, अदरवाइज मल्टीप्लाई। ओके, देन उसके बाद डन कर देना है। तो आप यहाँ पे देख पाओगे कुछ ये वाला जो इफेक्ट है वो क्रिएट हो गया। अब अगर आपको फोटो को थोड़ा अच्छा से एडजस्ट करना है तो आप इसे आगे पीछे करके एडजस्ट कर सकते हो। ओके, अब उसके बाद जहाँ तक आपका फोटो है वहीं तक आपको इस पेंटिंग को रखना है। तो यहाँ तक हमारी फोटो है, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं एंड उसके बाद यहाँ पे इसे स्प्लिट करके जस्ट डिलीट कर देंगे क्योंकि इतना ही दूर तक हमारी फोटो है, ठीक है। अब जो बाकी फोटोज है ना उनके ऊपर भी हमें सेम काम करना होगा, तो उतना मेहनत ना करते हुए पीआईपी से लाव ये सब इसी के ऊपर आप क्लिक करो एंड इसको कर लो डुप्लीकेट, ठीक है। डुप्लीकेट करके इसे आगे ले आना है एंड उसके बाद यहाँ फिक्स कर देना है और इस वाले फोटो के अकॉर्डिंग इसे एडजस्ट कर लेना, ठीक है। थोड़ा सा ज़्यादा है तो ज़्यादा कर देंगे, फिर डुप्लीकेट करेंगे, फिर इसे आगे लेके जाएंगे, फिर अपने जो नेक्स्ट फोटो उसके अकॉर्डिंग यहाँ फिक्स कर लेंगे। सो, सभी फोटोज़ के ऊपर ये वाला इफेक्ट मैंने अप्लाई कर दिया है। अब उसके बाद सभी फोटोज़ को यहाँ पे हम अच्छे तरीके से एडजस्ट कर लेंगे। जैसे कि इस वाले फोटो को थोड़ा इंक्रीज करते हैं, ऐसे एडजस्ट कर लेते हैं। उसी तरीके से इस वाले फ़ोटो को भी थोड़ा सही से एडजस्ट कर लेंगे। और ये फ़ोटो आई थिंक अच्छा नहीं है क्योंकि यार ये ब्लैक ब्लैक दिख ही नहीं रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जस्ट रिप्लेस के ऊपर क्लिक करता हूँ, फोटोज़ के ऊपर जाते हैं एंड कोई और फोटो सेलेक्ट कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल ये वाला सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। एंड इसे यहाँ पे अच्छा से एडजस्ट कर देंगे। सो, सारा फोटो अच्छा से एडजस्ट हो चुका। अब बारी आती है लिरिक्स की। तो लिरिक्स लिखने का दो तरीका है हमारे पास। एक तो आप लिरिक्स वीडियो डायरेक्ट यहाँ ऐड कर दो, जैसे कि पीआईपी के ऊपर क्लिक करो एंड वीडियो एंड फोटो में जाओ, वीडियो वाले सेक्शन के ऊपर जाके एक लिरिक्स वीडियो को सेलेक्ट कर लो। फॉर एग्जाम्पल ये सब लिरिक्स वीडियो देख सकते हो, इनमें से किसी को सेलेक्ट कर लो, इनका लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, या फिर आप खुद से बना सकते हो, ठीक है। जैसे कि लिरिक्स हमने यहाँ ऐड किया तो इसका ब्लैक पार्ट हटाना होगा। सो स्क्रॉल करके आप यहाँ से जस्ट ब्लेंडिंग के ऊपर जाना एंड स्क्रीन या लाइटिंग को सेलेक्ट करके डन कर देना, ठीक है। देन उसके बाद आपको इसे नीचे में यहाँ एडजस्ट कर देना है। तो एक ये तरीका है। दूसरा ये तरीका है कि आप खुद से मैनुअली यहाँ लिख सकते हो। तो लिखने का तरीका देख लेते हैं। ये तो तरीका हमने जान लिया कैसे यहाँ पे ऐड करना है एंड कुछ लिरिक्स का लिंक दे भी दूंगा डिस्क्रिप्शन में। और अगर आप ये लिरिक्स वीडियो ऐड करोगे तो आपको म्यूजिक की ज़रूरत नहीं होगी, सो म्यूजिक आप मत ऐड करना, ठीक है।
तो फिलहाल इसे हम डिलीट कर देते हैं। तो सबसे पहले टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे एंड फिर से टेक्स्ट के ऊपर ऐड हेडिंग के ऊपर क्लिक करेंगे। देन उसके बाद हमारा जो लिरिक्स है वो लिख लेंगे, तेरी नज़र ने हाँ। एंड हाँ, सारा लिरिक्स ना आपको कैपिटल लेटर में लिखना, ओके। एंड उसके बाद एफ एफ के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ से कोई एक अच्छा सा फॉन्ट सेलेक्ट करना है। अच्छा सा का मेरा मतलब ये है कि थोड़ा कम जगह घेरना चाहिए, जैसे कि ये वाला है बट इसमें क्या स्पेस पता नहीं चल रहा है तो इसे नहीं रखेंगे हम। एंड उसके बाद एक मैंने यहाँ पे देखा था, काफ़ी बढ़िया लग रहा था ये वाला, ठीक है। बट इससे थोड़ा सा और अगर बोल्ड आपको मिल जाता है तो आप उसे यूज़ करो। फॉर एग्जांपल ये देख सकते हो, या फिर इनर सेमी, ये भी सही है। ये वाला देखने में अच्छा लग रहा है ना, थोड़ा सा बोल्ड भी है और इटैलिक में भी है, ठीक है। तो इसी को सेलेक्ट करते हैं एंड कलर के ऊपर जाके कलर आप यहाँ से येलो सेलेक्ट करना ज़्यादा अच्छा रहेगा। एंड शैडो के ऊपर जाके शैडो भी येलो सेलेक्ट करना है, ब्लर को यहाँ से इंक्रीज कर देना है, साइज इसका करना है छोटा एंड यहाँ करना है एडजस्ट। फॉन्ट में फिर से बोल रहा हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करना जो आपको अच्छा लगेगा। मुझे जो सही लग रहा है मैं वो सेलेक्ट कर ले रहा हूँ, ठीक है। देन उसके बाद इसे डन कर लेंगे। अब उसके बाद इसका लिरिक्स इतना ही दूर तक होगा तो इतने ही दूर तक रखेंगे। देन मोशन में जाएंगे एंड यहाँ से गार्डियन के ऊपर क्लिक करना है, बट दो बार क्लिक करना है, ठीक है। दो बार क्लिक करना, एक बार में क्या होता है ऊपर से आता है, सेकेंड बार में ये लेफ्ट से राइट होता है। देन ड्यूरेशन को पूरा मैक्स कर देना है, ओके। एंड उसके बाद करना है डन। तो ये आप यहाँ देख सकते हो लिरिक्स भी हमारा ऐड हो गया। अब अगर आप चाहो तो इसमें कुछ इमोजी ये सब डाल सकते हो, जैसे कि आप डायरेक्ट इमोजी डाल दो, इसे में जाओ एडिट में एंड यहाँ से स्पेस दे के कोई इमोजी ऐड कर दो, जैसे कि तेरी नज़र है ना तो आँख का आप इमोजी ऐड कर सकते हो। सो आई डाल देंगे, देन उसको डन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से इमोजी अगर आप डालोगे तो और ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है देखने में। देन उसके बाद सेकंड लिरिक्स लिखना है तो उसे लिखने का भी सेम तरीका है, इसके ऊपर क्लिक करके डुप्लीकेट एंड इसे कर देना है आगे। देन उसके बाद एक काम करना होगा, एडिट के ऊपर जाना होगा एंड जो लिरिक्स है यहाँ पे लिखा हुआ उसे हटा के नया लिरिक्स हमें लिख देना है। एंड एक इमोजी भी ऐड कर देता हूँ। देन उसके बाद डन करेंगे एंड इसका ड्यूरेशन फिर से हम यहाँ पे फिक्स कर लेंगे। देन उसके बाद आप देख सकते हो हमारा जो लिरिक्स है वो भी एडिट हो गया। तो इस तरीके से करके हम इस वाले वीडियो को बना सकते हैं। और अगर आपको यहाँ पे एक ये ग्लिच दिख रहा होगा, ठीक है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो हमारा जो फोटो है पहले से इस तरीके से दिख रहा था, कुछ ऐसा दिखता है कि ऐसा है, उसके बाद एनिमेशन स्टार्ट हुआ, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, ठीक है। तो ये वाला ग्लिच का सॉल्यूशन एक है हमारे पास, आप इसके ऊपर क्लिक करो। जैसे कि यहाँ क्या है ना, ब्रश वाला पेंटिंग एनिमेशन आने से पहले ही ये हमें दिख रहा है, तो ये नहीं होना चाहिए। तो इसका सॉल्यूशन है हमारे पास, हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे, इसे ऊपर लेके जाएंगे एंड थोड़ा सा आगे कर देंगे, ठीक है। थोड़ा सा आगे मीन्स क्या कि जो पीछे वाला क्लिप है ना वहाँ तक इसे खिसका के ले आएंगे हम।
तो इसे अगर आप प्यार से खिसकाओगे ना तो खिसकेगा, अगर जहाँ आपने इसमें ज़बरदस्ती किया तो भाई ये तो ना खिसकने वाला। देन उसके बाद इसे मैच कर लेना, ठीक है। तो यही सेम काम आप बाकी में भी कर सकते हो। एंड लो भाई ग्लिच भी यहाँ पे परफेक्ट हो गया, ठीक है। मैं प्ले करके दिखा दे रहा हूँ, ओके। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे परफेक्ट अपनी वीडियो को बना लेना है। लिरिक्स वीडियो पूरा कंप्लीट कर लेना। मैंने यहाँ पे दो तो लिख के दिखा दिया, बाकी आपको खुद से लिख लेना। अब उसके बाद एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, थाउजेंड एटी रेजुलेशन को रखेंगे, एफ पी एस सिक्सटी रखेंगे, बीट रेट को जितना रखने का मन करे रख लो, फाइल का साइज देख लेना सिर्फ, ठीक है। इस साइज को देख लेना, जो सही लगे उसे को सेलेक्ट करना, अदरवाइज दस सेकेंड का वीडियो और यहाँ देख सकते हो एक सौ से भी ज़्यादा एम बी का हो जा रहा है। तो यार अपने अकॉर्डिंग देख लेना कितना रखना है। वैसे थर्टी के आसपास रखोगे ना तो क्वालिटी अच्छा मिल जाएगा, ठीक है। देन उसके बाद आप इसे एक्सपोर्ट कर देना। तो इस तरीके से इस वाली वीडियो को बनाया जा सकता है। आई होप आपको हर एक स्टेप समझ आया है और वीडियो भी पसंद आया होगा। तो अगर वीडियो पसंद आ गया है तो लाइक करो एंड मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।